दोस्तों, नए वीडियो के अंदर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं detergent powder, जो कि एक मीडियम क्वालिटी का detergent powder बनाएंगे हम। 25 से 30 रुपए किलो के बीच में हमारा जो detergent powder है यानी वॉशिंग पाउडर है वो बनने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने लिया है कास्टिक सोडा। तो कास्टिक सोडा हमें यहाँ पर 400 ग्राम लेना है। तो दोस्तों, वीडियो आप ध्यान से देख लेना, पूरे वीडियो के अंदर मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से फॉर्मुलेशन बताया है। और ये जो बैच बनेगा ये करीब 60 केजी का बैच बनेगा। तो अगर आपको 100 केजी का बनाना है तो आप इससे डबल कर सकते हैं, तो 120 केजी का बैच बन जाएगा। और, और इसके हिसाब से आप मल्टीप्लाई करके 100 केजी, 200 केजी, 300 केजी का बैच है वो एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप दे, दोस्तों देख सकते हैं कि हमने 400 ग्राम है वो कास्टिक सोडा लिया है। और कास्टिक सोडा जो ये आप देख रहे हैं ये फ्लेक्स वाला कास्टिक सोडा है और इसके अंदर हम डालने वाले हैं पानी। तो पानी जितना आपने कास्टिक सोडा लिया उतना पानी डाल सकते हैं, उससे 100-200 ग्राम आप ऊपर भी डाल सकते हैं, लेकिन पानी आपको कम से कम डालना है ताकि हमारा जो detergent powder है वो गीला कम हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने 400 ग्राम पानी इसके अंदर डाल दिया है और उसके बाद में हम इसमें थोड़ा सा पानी लास्ट में भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो मिक्स करने के लिए आपको लकड़ी का डंडा ले सकते हैं या फिर कोई प्लास्टिक की आप पाइप ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा हीट होता है, इससे आपको नुकसान भी हो सकता है, तो इसको ध्यानपूर्वक आपको मिक्स करना है। तो इसको बोलते हैं दोस्तों कास्टिक सोडे की लई बनाना। तो हमने कास्टिक सोडे की यहाँ पर लई बना ली है और इसको हम थोड़ी देर अब छोड़ने वाले हैं। तो दोस्तों, तब तक हमारा कास्टिक सोडा ठंडा होता है, तब तक हम यहाँ पर नमक के जो हमारे पास पैकेट हैं वो खोल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने 30 किलो नमक लिया, यानी 30 पैकेट है वो नमक के लिए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट से जो रिजेक्टेड माल होता है वो हम यहाँ पर लेके आए थे नमक का, और 30 पैकेट हमने यहाँ पर लिए हैं जो कि मार्केट में आपको सस्ते रेट पे मिल जाता है अगर आप रिजेक्टेड नमक ढूंढेंगे तो। तो हमें ये 4 से 5 रुपये किलो के बीच में मिल गया था। तो यहाँ पर हमने 30 पैकेट है वो नमक के यहाँ पर खोल लिए हैं और इसको हम फैला लेंगे। तो फैलाने के बाद में हम आगे का प्रोसेस है वो इसके ऊपर करने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अभी हम ले रहे हैं सोडा ऐश। तो आप ये देख रहे हैं ये सोडा ऐश लाइट है, तो ये हम 6 किलो इसके अंदर डालने वाले हैं, जो कि आप देख रहे हैं एक जो बैग ले रखा है हमने, इस बैग में से जो सोडा ऐश है वो हम निकाल करके एक टब के अंदर इसका जो वेट है वो कर रहे हैं और उसके बाद में हम इस सोडा ऐश को उस नमक के ऊपर डालने वाले हैं। तो 6 किलो हमें सोडा ऐश लाइट है वो लेना है। तो ये जो सोडा ऐश है दोस्तों ये हम इसके ऊपर नमक के ऊपर डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पूरा सोडा ऐश है वो हम इस नमक के ऊपर डाल रहे हैं और जो आपको ये छोटी छोटी डलियाँ देख रही है, जो गांठें बनी हुई है, ये नरम होती है बिल्कुल, ये फूट जाएगी हाथ से, जब इसको प्रेस करेंगे आप तो ये फूट जाती है। तो अब दोस्तों हमें इसके अंदर 6 किलो लेना है सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसको हम मीठा सोडा भी बोलते हैं, जो कि आप देख सकते हैं कि हम 6 किलो इसके अंदर डालने वाले हैं। तो ये भी हमारे कपड़ों की सफाई के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोडक्ट होता है। तो मीठा सोडा डालने से क्या होता है कि पानी की जो हार्डनेस है वो कम हो जाती है। कई बार पानी खारा होता है या फिर पानी में भारीपन होता है, हार्डनेस होती है, उस पानी को सॉफ्ट बना देता है और कपड़े से मैल निकालने में भी ये सहायता करता है। तो अब दोस्तों हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने इसके अंदर तीन मटेरियल यहाँ पर दोस्तों ऐड कर दिए हैं। हमने सबसे पहले साल्ट ऐड किया था और उसके बाद में हमने इसके अंदर सोडा एश ऐड किया है और उसके बाद में दोस्तों हमने इसके अंदर सोडियम बाइकार्बोनेट डाला है, यानी मीठा सोडा इसके अंदर हमने ऐड कर दिया है। तो इसको हम दो बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करना आपको हाथों से ही पड़ेगा क्योंकि हमारे पास मशीन नहीं है, तो हम बिना मशीन के आपको detergent powder है वो बनाना सिखा रहे हैं। तो हम इसको हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों जब ये पूरा मिक्स हो जाए तो आपको फिर से इसको फैला लेना है, जैसा कि मैंने वीडियो के अंदर फैलाया है, आप इस तरीके से इसको फैला सकते हैं। अब दोस्तों हमें एसिड सलरी की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पर हमने यूज़ किया है नब्बे परसेंट जो एसिड सलरी आता है उसका हमने यूज़ किया है। तो यहाँ पर हम इसके अंदर छः किलो एसिड सलरी है वो ऐड कर रहे हैं। तो जो मैं मेजरमेंट आपको बता रहा हूँ फॉर्मुलेशन, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जितना मैं आपको बता रहा हूँ आप उतना ही डालें, आप इससे कम या ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। बस आपको क्वालिटी का थोड़ा सा ध्यान में रखकर रेट को, जो आप रेट देना चाहते हैं कस्टमर को, उसको ध्यान में रखकर आपको मटेरियल को कम या ज़्यादा करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने करीब छः किलो यहाँ पर एसिड सलरी है वो ले लिया है। अगर आपका पाँच दस ग्राम ऊपर नीचे हो जाए तो उसमें कोई प्रॉब्लम होने वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर हमने छः किलो एसिड सलरी इसके अंदर डाल दिया है, थोड़ा सा ऊपर है, हम इसको थोड़ा सा कम कर लेंगे। तो पूरा छः किलो एसिड सलरी हम यहाँ पर वेट कर लेंगे। और उसके बाद में दोस्तों जो हमारे पास ये एसिड सलरी आप देख रहे हैं, इसके अंदर हम कास्टिक सोडे की जो हमने लेई बनाई है वो हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं। तो ये आप देख रहे हैं, ये हमने थोड़ी देर पहले इसको घोल के छोड़ा था कास्टिक सोडे को पानी के अंदर। तो ये वाला हम इस एसिड एसिड सलरी के अंदर हमें ऐड करना है। तो जब हम ये पानी कास्टिक सोडे का जो एसिड सलरी है इसके अंदर ऐड करेंगे तो बहुत ज़्यादा हीट होता है, तो इसलिए आपको कास्टिक सोडा कम से कम सात आठ घंटे पहले आपको ये लई बनाकर छोड़ देनी है कास्टिक सोडे की। और उसके बाद में जब आप एसिड सलरी के अंदर इसको ऐड करें तो जब ये पेस्ट बनेगा तो इस पेस्ट को भी आपको कम से कम तीन चार घंटे छोड़ना है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हीट होता है। तो हम यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं तो इतना टाइम नहीं है, इसलिए हमने इसको हैंड टू हैंड ही यूज़ किया है। तो दोस्तों जैसे ही हम इसके अंदर कास्टिक सोडा ऐड करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा हीट होगा, इससे आपको स्किन वगैरह की प्रॉब्लम भी हो सकती है। अगर आपके छींटे लग गए तो आपको बहुत ही सावधानी से इसको करना है। तो हम नंगे हाथों से कर रहे हैं, बिना ग्लव्स के कर रहे हैं, बिना मास्क के कर रहे हैं, क्योंकि हमें एक्सपीरियंस है, इसलिए हम पूरी सावधानी से इसको है वो बना रहे हैं। लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको पूरी सावधानी से इसको बनाना है। अब देखिए दोस्तों हमने पूरा कास्टिक इसके अंदर डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये करीब आपका पाँच से सात मिनट लेगा मिक्स होने में, तो क्योंकि हीट ज़्यादा है ना, इस वजह से थोड़ा टाइम ज़्यादा ले रहा है। अगर ये हीट कम होगा तो दो तीन मिनट में मिक्स हो जाएगा। तो इसको अच्छे तरीके से आपको तब तक हिलाते रहना है, तब तक मिक्सिंग करनी है जब तक कि इसका पेस्ट ना बन जाए।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे इसके अंदर गाढ़ापन है वो आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसका पेस्ट बनना है वो स्टार्ट हो गया है। तो ये एसिड सलरी और कास्टिक सोडा का जो रिएक्शन होता है उसकी वजह से ये पेस्ट बनता है, जिससे इनका पीएच भी मेंटेन होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका पेस्ट बन गया है। अब दोस्तों हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं असलियस। असलियस हमें इसलिए ऐड करना होता है क्योंकि हमें हमारे प्रोडक्ट के अंदर फोमिंग बनानी होती है, अच्छी फोमिंग। तो उसके लिए हमने यहाँ पर डेढ़ के जी असलियस ऐड किया है। तो आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर। तो ये असलियस है वो ऐड करना ज़रूरी है क्योंकि इससे फोमिंग बनेगी हमारे प्रोडक्ट के अंदर। अगर हम इसको ऐड नहीं करेंगे तो फोमिंग नहीं बनेगी। तो ये जो एसलीएस हमने इसके अंदर डाला है ये ट्वेंटी एट परसेंट वाला है, अट्ठाईस परसेंट वाला एसलीएस हमने इसके अंदर ऐड किया है। तो हमने एक बोतल पहले डाल दी और अभी हम दूसरी बोतल डाल रहे हैं और उसके बाद में तीसरी बोतल हम इसके अंदर डालने वाले हैं। तो ये पाँच सौ पाँच सौ ग्राम की बोतल है, तो तीन बोतल हम इसके अंदर जो एसलीएस है वो डाल चुके हैं। तो दोस्तों इसको फिर से हमें अच्छे से मिक्स करना है। अब इसके अंदर जो आपका डंडा है वो चलना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा क्योंकि ये पेस्ट बन गया है, बहुत ही हार्ड हो गया है। अब दोस्तों इसको हम अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे दो तीन मिनट के लिए और जब ये पूरा मिक्स हो जाएगा तब हम इसको उसके अंदर डालेंगे जो हमने पहले मिश्रण बनाया था। तो देखिए ये पूरा अभी मिक्स हो चुका है, लेकिन हीट बहुत ज़्यादा है, अभी भी ये गर्म है बहुत ज़्यादा। तो इसको हम जो हमने नमक, सोडा एस और जो मीठा सोडा हमने इसके अंदर मिक्स किया था उसके अंदर हम इस पेस्ट को है वो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इस पेस्ट को इसके ऊपर डाल दिया है और अब हम इसको मिक्स करेंगे हाथों से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरे मटेरियल को हमें मिक्स करना है। तो इसके अंदर हमने पांच मटेरियल ऐड कर दिए हैं। नमक डाल दिया है, सोडा एस डाल दिया है, सोडियम बाइकार्बोनेट डाल दिया है, एसिड सलरी डाल दिया है और कास्टिक सोडा डाल दिया है। तो पांच प्रोडक्ट हमने इसके अंदर डाल दिए हैं, पांच मटेरियल हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है, पांचों को हम मिक्स कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोडा एस और एसिड सलरी का जब आपस में रिएक्शन होता है तो किस प्रकार से ये फूलता है। तो ये पूरा फूल जाता है और ये जो फुलाउट होती है यही हमारे detergent powder को दानेदार बनाती है। तो यहाँ पर जो अच्छी क्वालिटी बनकर आती है detergent powder की, इनकी दोनों की रिएक्शन से बनकर आती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसको मिक्स कर लिया है, लेकिन अभी भी ये बहुत ज़्यादा हीट है, तो बहुत ही सावधानी से हम इसको है वो हाथों से मिक्स कर रहे हैं। पहले हमने एक बार मिक्सिंग की, फिर दोबारा और हम इसकी मिक्सिंग है वो कर रहे हैं। तो इस प्रकार से आपको दो तीन बार इसकी अच्छे से मिक्सिंग करनी है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए पूरा मटेरियल जितना भी है। क्योंकि अगर ये मिक्सचर होता तो ये पाँच सात मिनट का ही काम था, लेकिन हाथों से करने में थोड़ा मेहनत भी जाता है और थोड़ा टाइम भी जाता है। तो आपको पूरी सावधानी से इसको मिक्स करना है दोस्तों, बिना ग्लव्स के आपको कभी भी इसके हाथ नहीं लगाना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हीट होता है और अभी तक जो हमने मटेरियल ऐड किए हैं इससे इसका पीएच है वो कंट्रोल में हुआ नहीं है, तो ये हाथों को काट देगा हाथ लगाते ही। तो यहाँ पर हमने इसकी मिक्सिंग है वो कर ली है। तो अब दोस्तों हम यहाँ पर ले रहे हैं डोलामाइट पाउडर। तो ये जो डोलामाइट पाउडर होता है, ये जो हमारे detergent powder अभी बना है इसके अंदर थोड़ा गीलापन है, उसको ये सुखा देगा और हमारे detergent powder की कॉस्टिंग कम कर देगा और ये फिलर के तौर पे इसके अंदर डाला जाता है, जिससे कि इसका मटेरियल का वज़न बढ़े और हमारी कॉस्टिंग है वो कम आ जाए। तो यहाँ पर हम 12 केजी इसके अंदर जो डोलामाइट पाउडर है वो ऐड करने वाले हैं।
तो यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं साथ के साथ कि जो जो मटेरियल की क्वांटिटी मैं आपको बता रहा हूँ उससे आप फॉर्मुलेशन बना सकते हैं और आप एक नोटबुक के अंदर इसको नोट भी कर सकते हैं। तो ये डोलामाइट पाउडर हम इसके ऊपर डाल देंगे और जब ये डोलामाइट पाउडर हम इसके ऊपर डालेंगे तो फिर हमें एक बार इसकी मिक्सिंग भी करनी पड़ेगी, लेकिन अभी हम इसके अंदर दो तीन मटेरियल और डालने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने एक खाली टब ले लिया है और इसके अंदर हम डालने वाले हैं जो ये टीएसपी आप देख रहे हैं, ये टीएसपी पाउडर है, ये भी पानी की हार्डनेस को कम करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने एक किलो टीएसपी पाउडर है वो यहाँ पर लिया है। तो एक किलो टीएसपी पाउडर हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं। थोड़ा बहुत ऊपर हो गया लेकिन कोई बात नहीं, इतना चलता है। तो यहाँ पर हमने एक किलो टीएसपी पाउडर इस पाउडर के ऊपर डाल दिया है और ये है दोस्तों एसटीपीपी। तो ये एसटीपीपी भी ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जितने भी हम आपको मटेरियल बता रहे हैं वो एक मीडियम क्वालिटी detergent powder बनाने के लिए आपको फॉर्मुलेशन बता रहे हैं। तो ये एसटीपीपी हम इसके अंदर ऐड करेंगे 250 ग्राम। तो ये महंगा होता है वैसे तो, और 250 ग्राम भी इसकी मात्रा है वो इतने मटेरियल के अंदर काफ़ी रहती है। आप अगर 100 केजी का बैच बना रहे हैं तो 400 से 500 ग्राम इसको डाल सकते हैं। अगर आप क्वालिटी के हिसाब से आपका फॉर्मुलेशन है वो डिपेंड करता है कि आप किस क्वालिटी का detergent powder बना रहे हैं और कौन सा मटेरियल कितना आपको डालना पड़ता है, वो फॉर्मुलेशन के हिसाब से और रेट के हिसाब से यहाँ पर देखा जाता है। तो अब दोस्तों हम इसकी फिर से मिक्सिंग करेंगे। तो हमने यहाँ पर डोलामाइट इसके अंदर ऐड कर दिया है, टीएसपी ऐड कर दिया है और एसटीपीपी ऐड कर दिया है। तो हमारे जितने मटेरियल थे वो लगभग इसके अंदर चले गए हैं। अभी हमारे बस फ्रेगरेंस बचे हैं, कलर बॉल्स बचे हैं जो कि कॉस्मेटिक वैल्यू बढ़ाएंगे इसकी, और उसके बाद में हमारी पैकिंग होगी सबसे आखिर में। तो ये है दोस्तों लेमन का फ्रेगरेंस जो कि यहाँ पर हम ले रहे हैं 250 ग्राम, या फिर आप चाहें तो 200 ग्राम भी ऐड कर सकते हैं, जितनी आपकी आवश्यकता है उसके हिसाब से आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा खुशबू बनानी है तो आप 300 ग्राम भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर ले रहे हैं 250 ग्राम। तो ये लेमन का फ्रेगरेंस हम इसके अंदर डालने वाले हैं। तो जो detergent powder होता है उसके अंदर लेमन का फ्रेगरेंस ही ज़्यादातर डाला जाता है, जिससे कि खुशबू है वो कपड़ों के अंदर भी बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से इसके अंदर आपको ये मिक्स करना है और ज़्यादा अच्छे तरीके से भी आप इसको मिक्स कर सकते हैं, लेकिन अभी हम इसको क्या है कि छानने वाले हैं तो इसलिए मुझे पता है कि अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो मैं एक बार नॉर्मल तरीके से इसको मिक्स कर रहा हूँ, ज़्यादा बारीकी से इसको मिक्स नहीं कर रहा हूँ। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें इसको छानना है। तो एक लोहे का छलना ले सकते हैं आप इस प्रकार से और उसके अंदर आप छान सकते हैं। तो ये जो आपको छोटी छोटी डलियाँ वगैरह दिख रही है, गांठें वगैरह, ये आप हाथ से प्रेस करेंगे तो फूट जाएगी, क्योंकि हमने अभी फ्रेगरेंस डाला है तो उससे बन गई है। और थोड़ी बहुत जो हमारी है सोडा आइस वगैरह के अंदर बन जाती है, तो इसलिए इसको छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये मिक्सर के अंदर बनता तो ये इस प्रकार की डलियाँ नहीं बनती। तो यहाँ पर हम इसको छान लेंगे दोस्तों।
यहाँ पर काम पूरा मेहनत वाला है, लेकिन हम बिना मशीन के कर रहे हैं, इसलिए मेहनत लग रही है। तो दोस्तों हमने इसको छान लिया है। अब बारी आती है दोस्तों इसकी कॉस्मेटिक वैल्यू बढ़ाने की। तो सुंदरता इसके अंदर लाने के लिए, ये अच्छा दिखे इसके लिए हम इसके अंदर कलर बॉल्स ऐड कर रहे हैं। चार कलर के हमारे पास कलर बॉल्स हैं। तो यहाँ पर हम करीब 700 ग्राम एक जो कलर है उसका ले रहे हैं। तो ग्रीन हमने डाला है 700 ग्राम और ये है ब्लू हमारे पास, ये भी हम 700 ग्राम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं। तो चार कलर है हमारे पास। अगर आप इसके अंदर अपने फॉर्मुलेशन के हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो 500 500 ग्राम भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा लिए कलर बॉल्स, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादा कलर दाने होने की वजह से detergent powder की क्वालिटी अच्छी मानी जाती है। तो इसलिए हमने यहाँ पर तीसरा कलर भी ऐड कर दिया है, येलो कलर है, ये भी हमने 700 ग्राम डाल दिया है। और हम अब इसके अंदर पिंक कलर है वो ऐड कर रहे हैं 700 ग्राम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चार कलर हमने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं, लेकिन अभी हमारे detergent powder का कलर देखिए कैसा लग रहा है, पता नहीं चल रहा कि ये detergent powder है या कुछ और है। तो अब हम इसकी मिक्सिंग करेंगे और बिल्कुल नन्हे हाथों से आपको मिक्सिंग करनी है, नन्ही चाल से, और अच्छे तरीके से आपको इसको मिक्स कर लेना है। तो आप चाहें तो दो या तीन बार भी इसको मिक्स कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इसको दो बार मिक्स करेंगे जिससे कि ये अच्छे तरीके से इसके अंदर मिक्स हो जाएंगे। और जब ये दोस्तों कलर बॉल्स इसके अंदर मिक्स हो जाएंगे तो हमारे detergent powder का फाइनल प्रोसेस है वो हो जाता है। तो उसके बाद में हमें सिर्फ इसको पैक करना होता है और बाकी का कोई भी प्रोसेस है वो नहीं बचता है। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे हाथों से। और अब आप दोस्तों यहाँ पर क्वालिटी इसकी चेक कर सकते हैं कि जो आप मार्केट से लेके आते हैं और जो हमने हाथों से बनाया है तो बिल्कुल सेम क्वालिटी है दोनों की। मशीन वाले के कंपेयर में हमारे हाथ वाला दोनों जो detergent powder आप कंपेयर करेंगे तो दोनों की क्वालिटी आपको एक जैसी लगेगी। और बहुत ही अच्छे तरीके से हमने detergent powder है वो तैयार कर लिया है पच्चीस से तीस रुपये किलो के बीच में। अब दोस्तों यहाँ पर आप इसकी क्वालिटी देखकर तो समझ ही गए होंगे कि कितना अच्छा detergent powder बना है। अब दोस्तों इसका जो आखिरी प्रोसेस है वो हमें बचता है यहाँ पर इसको पैक करने का। तो इसको पैक करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी सीलिंग मशीन की और पाउच की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। तो आप नॉर्मल पाउच के अंदर भी इस प्रकार के पाउच के अंदर भी पैक कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इस प्रकार का रेडीमेड पाउच भी आप ले सकते हैं या फिर अपने नाम से बनवा सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने नाम से बनवाना चाहते हैं तो इसका खर्चा है वो ज़्यादा बैठता है। अस्सी हज़ार रुपये में एक साइज़ का आपका एक पाउच बनेगा। तो इस प्रकार से अगर आप चार पाँच साइज़ के अंदर पाउच बनवाएंगे तो आपके ढाई तीन लाख रुपए यहाँ पर इन्वेस्ट हो जाते हैं। तो इसलिए आप एक बार स्टार्टिंग के अंदर या तो नॉर्मल पाउच के अंदर इसको पैक कर सकते हैं या फिर रेडीमेड पाउच है वो ले सकते हैं। तो इस प्रकार की सीलिंग मशीन से आप इसको सील कर सकते हैं। सील करना बहुत ही आसान है, सिंपल तरीके से ये सील हो सकता है और इसको महिलाएं भी सील कर सकती हैं। और अगर आप इसको नाइट में करना चाहें या पार्ट टाइम में करना चाहें तो इस प्रकार का बिजनेस है वो स्टार्ट कर सकते हैं आप। तो ये देखिए, ये पूरा सील होने के बाद में आप इसकी पैकिंग की क्वालिटी चेक कर सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है।
तो आप चाहें तो ये देखिए हमने नॉर्मल जो पैकेट है वो फिल कर रखे हैं, तो क्योंकि हमने यहाँ पर इनके प्राइस रखे हैं, जो नॉर्मल पैकेट है उसका पचास रुपये के जी है और जो ये detergent powder के जो पाउच है इसके अंदर अगर ये पैक हो जाता है तो उसके बाद में साठ रुपये के जी हम इसको सेल करते हैं। तो हमारे यहाँ जो डिमांड आती है वो सबसे ज़्यादा नॉर्मल पाउच के अंदर आती है, क्योंकि हम गाँव में रहते हैं तो गाँव में आस पड़ोस के लोग हैं या गाँव के जो लोग लेने आते हैं वो बोलते हैं भैया सस्ता दे दो, हमें पैकिंग की ज़रूरत नहीं है। तो वो पाँच दस किलो एक साथ में ही ले जाते हैं, क्योंकि पचास रुपये किलो में detergent powder इतनी अच्छी क्वालिटी का उन्हें कहीं नहीं मिलता। तो यहाँ पर आप क्वालिटी चेक करिए कि हमने दो पैकेट है वो इसके यहाँ पर सील कर दिए हैं। अब दोस्तों हमारे पास है नॉर्मल पैकेट, तो नॉर्मल पैकेट के लिए हमने मशीन को थोड़ा कम कर लिया है ताकि ये हीट ज़्यादा ना हो, क्योंकि पन्नी हमारे पास बिल्कुल पतली सी है, तो इसलिए हम इसको सील कर देंगे यहाँ पर। और इस प्रकार से आप सील कर सकते हैं इसको, और नॉर्मल पैकेट के अंदर सील करके आप इसको सेल कर सकते हैं। ये देखिए ये पूरा पैक हो गया और पैक होने के बाद में यहाँ पर देखिए क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं और इसके ऊपर आप स्टिकर वगैरह लगाकर भी इसको सेल कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।